Poverty line यानी गरीबी रेखा। जब हम poverty की बात करते हैं तो उसमें जो है वो सबसे पहले डिस्कशन जो है वो poverty line की आती है, यानी एक ऐसा लेवल यूनिट बेस जिससे हम कंट्री की गरीबी को मेजर कर सकते हैं, उसे ही हम सामान्यतः जो है poverty line कहते हैं। हालांकि ये कंट्रीज़ के ऊपर डिपेंड करता है, different countries have different poverty lines unit, यानी डिफरेंट कंट्रीज़ में जो है वो अलग अलग poverty line मेजर्स करने के तरीके होते हैं। सामान्यतः poverty को मेजर्स करने के लिए हम यूज करते हैं, कहा जाता है कि income और कंजप्शन लेवल से किसी की poverty को जो है वो हम मेजर कर सकते हैं कि यानी कोई व्यक्ति कितना पैसा कमाता है, कितना अर्न करता है और कितना वो खर्च करता है यानी कंज्यूम करता है, उससे हम poverty को मेजर कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर जो है वो अगर हम डेप्थ में डिटेल्स जाकर poverty मेजरमेंट की बात करते हैं तो उसके लिए हर एक कंट्री अपने अपने यहाँ जो है अपने अपने देशों में एक यूनिट या मेजरिंग यूनिट्स जो है वो फिक्स करती हैं जिससे वो गरीबी को मेजर कर सकें। जैसे कि एग्जांपल्स के तौर पर अगर हम बात करें अमेरिका की, तो अमेरिका में जो है वो किसी भी व्यक्ति को जो है वो poverty लाइंस के तहत जो है वो मेज़र करने के लिए वहाँ पर कार का इस्तेमाल किया जाता है। यानी अकॉर्डिंग टू अमेरिका अगर किसी व्यक्ति के पास अगर कार है तो वह व्यक्ति जो है वो एबव the poverty line आएगा, यानी एपीएल की अंतर्गत आएगा। और अगर किसी भी व्यक्ति के पास कार नहीं है तो वह व्यक्ति जो है वो बीपीएल की श्रेणी में आएगा, जिसको हम कहते हैं बिलो the poverty line. यानी यहाँ पर अमेरिका में एक कार को as a base as a unit measure किया गया poverty को मेजर करने के लिए। जबकि हम India में अगर कार की बात करें तो हमारे यहाँ अभी भी कार को कंसीडर किया जाता है लग्जेरियस ऑब्जेक्ट में, यानी बहुत ज़्यादा जो है वो विलासिता की वस्तु की श्रेणी में जो है वो इसे रखा जाता है। हमारे देश में जो है वो poverty को मेजर करने के लिए जो बेसिक डिटर्मिनेशंस जो है वो गवर्नमेंट के द्वारा तैयार किया गया है, उसमें जो है वो सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है वो आपको क्लॉथ, footwear, fuels, light या बेसिक फूड्स जो होते हैं या रहने के लिए जो सैनिटेशंस होते हैं, इनके आधार पर जो है। लेकिन अगर इनमें भी अगर हम सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण बात करें, जैसे कि बोला जाता है ह्यूमन बींग्स के तीन basic needs होते हैं जो शुरुआती दौर में बोले जाते थे, जिसमें रोटी, कपड़ा और मकान। तो इसमें फूड्स जो होता है वह सबसे ज़्यादा इसेंशियल होता है, सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो हमारी कंट्री में जो है वो इसी फूड लेवल्स को ही जो है वो एज अ poverty यूनिट्स के तौर पे गवर्नमेंट इस्तेमाल करती है, या गवर्नमेंट जो है वो poverty को जो है वो मेजर करती है। लेकिन इसमें भी ध्यान रखने वाली बात अलग है कि शहरों के लिए ये यूनिट अलग होती है, ग्रामीण क्षेत्रों के लिए ये यूनिट्स अलग होती है। जैसे कि अगर हम per person consumption level per day के अकॉर्डिंग देखें तो रूरल India के लिए यानी जो ग्रामीण क्षेत्र होते हैं वहाँ पर 2400 calories per person per day जो होगा उसको हम एपीएल की श्रेणी में रखेंगे, यानी एबव the poverty line, और जो इस यूनिट्स को पूरा नहीं करेगा उसको बीपीएल की श्रेणी में। वहीं अगर हम टाउन की बात करें, यानी अर्बन एरियाज़ की बात करें, तो अर्बन एरियाज़ में यह यूनिट जो है वो 2100 कैलोरीज हो जाता है, यानी 2100 calories per person per day. यह जो है वो हमारे कंट्री में जो है वो as a poverty measurement units के तौर पे इस्तेमाल किया जाता है, जिससे गरीबी को मापा जाता है। ध्यान रखने वाली बात यह है कि poverty को मेजर जो किया जाता है उसमें इन चीज़ों के कंजप्शन लेवल के अकॉर्डिंग, यानी ये जो कैलोरीज होती है वो कहाँ से आएगी, तो सामान्यतः जो इंसान खाना खाता है, जैसे रोटी हो गया, चावल हो गया, दाल हो गया, सब्जी हो गया, या उसके साथ साथ मिल्क हो गया, तो इन सब से कई तरह के न्यूट्रिशनल एनर्जीज मिलते हैं जो हमें कैलोरीज प्रोवाइड कराते हैं, और उसी कैलोरीज को बेस मानकर जो है यहाँ पर ग्रामीण क्षेत्रों के लिए 2400 कैलोरीज और शहरी क्षेत्रों के लिए 2100 कैलोरीज जो है वो यूनिट्स के तौर पे इस्तेमाल किया जाता है। अगर हम इसी में आगे डिस्कस करके जा देखें तो ये जो कैलोरीज मेजरमेंट किया जा रहा है, इसी कैलोरीज मेजरमेंट को अगर हम रुपीज़ में कन्वर्ट करके देखना चाहें, यानी इसको जो है 2400 कैलोरीज को रुपीज़ में कन्वर्ट करें ग्रामीण क्षेत्रों में, रूरल इंडियाज़ में, और 2100 कैलोरीज को अगर हम कन्वर्ट करें रुपीज़ में अर्बन एरियाज़ में, तो इससे हम जो है वो एक अनुमान निकाल सकते हैं कि एज अ मनी के तौर पर जो है वो poverty को मेजर करने के क्या यूनिट्स होंगे। यानी 2400 कैलोरीज के लिए गांव ग्रामीण क्षेत्रों में जो है वो तकरीबन 816 रुपीज़ खर्च करना पड़ता है, ये 2011-12 के डाटा के अकॉर्डिंग। और वहीं शहरों में जो है वो 2100 कैलोरीज को पूरा करने के लिए जो है वो कम से कम जो है वो 1000 रुपीज़ जो है वो खर्च करना पड़ता है। यानी अगर हम रुपीज़ में poverty को मेजर करना चाह रहे हैं तो यहाँ पर हम यह भी कह सकते हैं कि ग्रामीण क्षेत्रों में अगर कोई व्यक्ति जो 816 रुपया से कम अर्न कर रहा है वो बिलो the poverty line आएगा, और इससे ज़्यादा अर्न करने वाला एबव the poverty line. और उसी तरह से जो है वो शहरों में 1000 से जो है वो कम अर्न करने वाला बिलो the poverty line और इससे ज़्यादा अर्न करने वाला एबव the poverty line आएगा। हालांकि यह तो हमारे कंट्रीज़ में जो है वो इस तरह से poverty को मेजर किया जाता है, जबकि वर्ल्ड बैंक एक संस्था है जो पूरी दुनिया की poverty को मेजर करने के लिए उसने जो है वो एक फिक्स किया है 2011 के अकॉर्डिंग कि अगर कोई व्यक्ति 1.9 डॉलर अगर वो पर डे अर्न कर रहा है तो वो एबव the poverty line आएगा, यानी एपीएल में आएगा। 1.90 जो है वो डॉलर, और इससे कम अर्न करने वाला व्यक्ति जो है वो बीपीएल कैटेगरी में आएगा। यानी यह वर्ल्ड बैंक का poverty मेजर यूनिट्स है। जैसे कि अमेरिका का कार है, हमारे कंट्री में जो है वो कैलोरीज है, उसी तरह से वर्ल्ड बैंक का जो है ये डॉलर है। और अगर 1.90 डॉलर्स को अगर हम रुपीज़ में कन्वर्ट करें तो ये अप्रोक्सीमेटली जो है वो 140 रुपीज़ के आसपास आ जाएगा, यानी तकरीबन जो है वो साढ़े चार हज़ार रुपया मंथली के अकॉर्डिंग। जबकि हम अपने देश में उसी बेस पे देखें तो चार हज़ार रुपया जो है वो चार परिवार के लिए एक महीना के लिए एसेंशियल माना जाता है। और इसी आधार पर जो है वो यह भी देखते हैं कि हमारी कंट्री में जो है वो गरीबी बहुत ज़्यादा है। हमारी कंट्री में जो है वो नेशनल सैंपल सर्वे ऑर्गेनाइजेशन है जो इस तरह की poverty को मेजरमेंट का काम करती है।